क्या सचमुच हमें omicron से डरने की जरूरत नहीं है? क्या सचमुच डेल्टा वेरिएंट ने दूसरी लहर के दौरान जो खौफनाक मंजर दिखाया था वो अब फिर से नहीं आने वाला? देश में omicron से संक्रमितों का इलाज कर चुके कुछ एक्सपर्ट्स और डॉक्टर इस तरह का दावा कर रहे हैं। हमने इस बात की पड़ताल की। दिल्ली में LNJP इकलौता हॉस्पिटल है जहां omicron से इन्फेक्टेड मरीजों का इलाज किया जा रहा है। aajtak की टीम LNJP अस्पताल पहुंची और वहां डॉक्टरों से इस बारे में जानने की कोशिश की कि क्या लगातार बढ़ते मामलों के बाद भी हमें omicron से डरने की जरूरत नहीं है।
सबसे पहले यही समझना चाह रहा हूँ कि ये जो जीनोम सीक्वेंसिंग वाला डेटा आया है।
LNJP के डॉक्टर MD Suresh Kumar बताते हैं,
हल्के हो। देखिए, यदि हम डेल्टा से कंपेयर करें तो ये बहुत अलग पिक्चर है। जहां omicron में लक्षण हल्के होते हैं, omicron में आपको ICU की आवश्यकता नहीं है ज़्यादातर केसेस में, और ज़्यादातर केसेस स्टेबल हैं। सो यदि डेल्टा से कंपेयर करें तो एक राहत की खबर है, इसमें बहुत ज़्यादा पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है।
omicron इन्फेक्टेड लोगों का इलाज कर चुके सुरेश कुमार तो पैनिक होने की कोई जरूरत नहीं है ये बताते हैं, लेकिन कई एक्सपर्ट्स ऐसे भी हैं जो omicron से संक्रमित होने के बाद शरीर में हुई इम्यूनिटी की बढ़ोतरी को फायदेमंद बता रहे हैं। Covid expert doctor Yogiraj Roy कहते हैं कि अगर ज्यादातर लोग omicron से संक्रमित हो जाते हैं तो हमें इम्यूनिटी मिल जाएगी। जो लोग वैक्सीन ले चुके हैं उनमें मिक्स्ड इम्यूनिटी विकसित हो जाएगी। इससे अच्छा क्या ही हो सकता है। omicron से इन्फेक्टेड होने के बाद शरीर में बनने वाली इम्यूनिटी वैक्सीन के शॉट के बाद और स्ट्रांग हो जाती है। लेकिन सवाल ये है कि देश में लगातार बढ़ते omicron और कोरोना के केसेस से देश में कितना खौफ फैल सकता है, लोगों के लिए ये वायरस कितना हानिकारक होगा। MD Suresh Kumar बताते हैं।
हमने देखा है कि अभी तक हमारे पास जो भी पेशेंट्स आए हैं, 70 पेशेंट्स ऑलरेडी omicron कंफर्म्ड हैं और 50 से अधिक मरीजों का हमने सक्सेसफुल इलाज करके घर भी भेजा है, ठीक भी हो गए हैं। और एक भी पेशेंट को ना तो ICU की आवश्यकता हुई, ना ऑक्सीजन की आवश्यकता हुई और ना किसी जो हमारा कोविड का ड्रग्स हैं जैसे कि रेमडेसिविर है, उसकी भी ज़रूरत नहीं हुई।
डॉक्टर सुरेश ही नहीं, देश में omicron संक्रमितों का इलाज कर चुके ऐसे कई और डॉक्टर्स हैं जिनका ये मानना है कि omicron ज्यादा खतरनाक नहीं है। क्रिटिकल केयर एक्सपर्ट और omicron से संक्रमित कई मरीजों का इलाज करने वाली डॉक्टर शाश्वती सिन्हा कहती हैं,
हम घातक दूसरी लहर देख चुके हैं। डेल्टा की तुलना में omicron के लक्षण हल्के हैं। कुछ omicron के केस देखने के बाद मुझे लगता है कि हालात खराब नहीं होंगे। हालांकि ये फैलता तेजी से है, लेकिन लगता है कि हालात खराब नहीं होंगे।
तो देखा आपने, संक्रमितों का इलाज कर चुके डॉक्टर्स का और एक्सपर्ट्स का कहना है कि omicron भले ही तेजी से फैल रहा हो, लेकिन ये डेल्टा वेरिएंट इतना खतरनाक नहीं है। अभी मिले संक्रमितों को ना तो ऑक्सीजन की जरूरत पड़ रही है और ना ही ICU में भेजा जा रहा है।